hello students, आज हम लोग mechanical properties of fluid के चैप्टर चालू कर रहे हैं और फ्लूइड में हम लोग समझेंगे कि लिक्विड और जो गैस है वो कैसे फ्लूइड होता है। और इस चैप्टर में हम लोग ये भी समझेंगे कि अगर कोई फ्लूइड है, मतलब कि समझिए लिक्विड है या गैस है, तो उसका बिहेवियर हमारे नॉर्मल आसपास के जो हमारा एटमॉस्फेयर है उस पर कैसे होगा। अगर उस पर हम कोई फोर्स अप्लाई करेंगे तो हमारा जो फ्लूइड है वो कैसे बिहेव करेगा। इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग को इस चैप्टर में पढ़ना है। ये काफ़ी मज़ेदार चैप्टर है और हमारे आम ज़िंदगी में जो चीज़ें होती हैं नॉर्मली, अगर फ्लूइड को हम लिया जाए, जैसे गैस है या फिर लिक्विड है, लिक्विड में कोई सा भी चीज़ हो सकता है, तो उसका जो बिहेवियर होता है वो कैसे होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग डिटेल में इस चैप्टर में पढ़ेंगे। जैसे कि सरफेस टेंशन है। सरफेस टेंशन मतलब कि अगर पानी है और पानी के ऊपर आप ऐसे फ्लैट सरफेस, फ्लैट जैसा कुछ चीज़ अगर रख दें तो वो जल्दी डूबता नहीं बल्कि स्लो होकर डूबता है, और स्टार्टिंग में तो डूबता भी नहीं। अगर आप पत्ती किसी पानी के ऊपर रख दें तो देखेंगे कि वो डूबता ही नहीं है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हम लोग इस चैप्टर में बात करेंगे। तो सबसे पहले बेसिक आइडिया निकालते हैं कि जो फ्लूइड होता है या फिर फ्लूइड को क्या बोलते हैं और क्या होता है एक्चुअल में उसका मतलब, और सॉलिड क्यों नहीं फ्लूइड के फॉर्म में होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो आज का हमारा टॉपिक है बेसिक आइडिया ना, तो mechanical properties of fluid. तो क्या क्या बेसिक प्रॉपर्टीज होती है सबसे पहले तो एक सबसे बेहतरीन प्रॉपर्टी होती है, सबसे अच्छा वो क्या है कि जो फ्लूइड होते हैं वो फ्लो कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? फ्लो। और फ्लो का मतलब क्या होता है? फ्लो का मतलब कि बहना। फ्लो का मतलब फ्लो, अब हिंदी में इसको बहना ही बोलेंगे, ठीक है। तो कोई भी चीज जो फ्लो हो सकती है तो उसे हम क्या बोलते हैं? फ्लूइड। तो ऐसे कौन कौन सी दो चीजें हैं? वो चीज है लिक्विड एंड गैस, ठीक है। अब देखिए सॉलिड क्यों नहीं है हमारा फ्लूइड, तो सॉलिड क्यों नहीं है उसको समझिए। तो सॉलिड जो है वो फ्लो नहीं हो सकता, cannot be flow, cannot be flow. इसका सिंपल सा एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूं कि ऐसा क्यों है। मान लीजिए कि मेरे पास में ये सॉलिड का एक कोई भी बॉक्स है, ठीक है, और इस पे मैं फोर्स लगा रहा हूं इसको फ्लो करवाने के लिए, एक्सटर्नली कोई फोर्स लगाना पड़ेगा। अब देखिए इस पे मैं जब ऐसे फोर्स लगाया तो इसके इस वाले एरिया के कारण इस पे एक pressure एक्सर्ट हुआ होगा और उस pressure के कारण ये ऐसे आगे मूव किया होगा, ठीक है। अब मूव करते टाइम क्या होता है कि ये पूरा का पूरा जो बॉडी है, ये जो पूरा का पूरा बॉडी जो है वही मूव कर गया, और इस बॉडी का जो स्ट्रक्चर है, इस बॉडी का जो स्ट्रक्चर है उस पर कोई भी चेंज नहीं आया है, ठीक है। No change in structure, ठीक है। तो अगर कोई भी फोर्स अगर हम यहाँ लगाते हैं, मान लीजिए इसके पर्टिकुलर इस एरिया पे, और उसके कारण फोर्स pressure एक्सर्ट हो रहा है, pressure का फॉर्मूला मैं आपको बताता हूँ अभी कैसे है। तो अगर pressure एक्सर्ट हो रहा है जिसके कारण फोर्स लगाने से वो आगे मूव कर गया, तो उसका स्ट्रक्चर अगर चेंज नहीं होता है मान लीजिए, तो ऐसे वाले जितने भी हमारे सिस्टम होंगे या फिर कोई भी सिस्टम, सॉलिड लिक्विड गैस कोई भी, ठीक है, तो सॉलिड वाली चीजें के स्ट्रक्चर चेंज नहीं होगा तो उसका मतलब है कि वो फ्लो नहीं है, नो फ्लो। क्या नहीं है? कोई भी उसमें फ्लो नहीं है, ठीक है। अब यही चीज हमारा लिक्विड और गैस में कैसा होता है, तो लिक्विड और गैस में मान लीजिए कि ये हमारा यहाँ पास में ऐसे पानी है, ठीक है। अब आप पर्टिकुलरली ऐसे फोर्स लगा नहीं सकते हैं इस पर, तो आपको कैसे करना पड़ेगा, आप इसको कैसे pressure डाल सकते हैं आप। तो अगर ये पानी इस टाइप से है तो आप फोर्स लगाने के लिए आप दो तीन तरीके हैं, या तो आप ये मग लेंगे, मग में ये पानी होगा आपका समझ लीजिए, और इसको आप ऐसे छोड़ेंगे, ड्यू टू the gravity इस पर फोर्स लगेगा और ये पानी बह के निकल जाएगा। जब ये पानी निकलेगा तो इसका जो स्ट्रक्चर है, अभी मान लीजिए कि जग में इसका स्ट्रक्चर या कुछ शेप था वो कुछ अलग था, और जैसे ही इस पर फोर्स लगा तो इसका शेप जो है वो चेंज हो गया। क्या हो गया? चेंज हो गया, और ये फ्लो होके निकला, एकदम स्मूथली निकला। ये ऐसा नहीं, ये कंप्लीटली बाहर निकल जाएगा और ये फ्लो होके निकलेगा, ठीक है। आप समझ रहे हैं कुछ कुछ फ्लो का मतलब। तो ये क्या होगा, शेप चेंज होगा और ये जो लिक्विड है वो क्या होगा, फ्लो। अब वो फोर्स कैसे भी लगाया जा सकता है, ठीक है। इसको अलग अलग तरीका है, जैसे आपको ग्रेविटी वाला तो मैंने आपको बता दिया। अब मान लीजिए कि ये पानी आपका पाइप में ठहरा हुआ है और इस पर क्या किया, एक साइड में यहाँ से मैंने एयर पुश किया तो वो पानी जो भी आपका पाइप में होगा वो क्या होगा, एक साइड से बाहर निकल जाएगा due to my air force, ठीक है। अब मैं एयर यहाँ पर पुट किया तो इसके कारण कुछ फोर्स एक्सर्ट हुआ होगा इस पर्टिकुलर एरिया पे, और उसके कारण इस पर कुछ pressure जनरेट हुआ होगा और उसके कारण ये पानी बाहर पाइप से निकल गया होगा। तो वो डिपेंड करता है कि वो फोर्स किस टाइप से आप लगा रहे हैं, ठीक है। तो मेन चीज क्या है इस पे, मेन चीज ये है कि इसका जो वॉल्यूम होता है सॉलिड का वो फिक्स्ड होगा, इसका स्ट्रक्चर चेंज नहीं होगा फोर्स के कारण, क्योंकि ये कंप्लीटली मूव हो जाता है। इस पे जब आप फोर्स लगाएंगे तो इस पर pressure एक्सर्ट होगा किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे, उसके कारण आपका वही एरिया खाली मूव होगा जिस जगह पे आपका फोर्स लगाया गया है, ठीक है। और उसके कारण ये वाला लिक्विड जो है वो उसका जो शेप है वो चेंज हो सकता है। वो डिपेंड करता है कि आप किस तरीके के शेप में उसको डाल रहे हैं, ठीक है। तो जिस भी स्ट्रक्चर पे इस लिक्विड को डाला जाएगा उसी स्ट्रक्चर पे वो ऑटोमेटिकली बैठ जाएगा। ओके है, ठीक है। सॉलिड का एक वॉल्यूम होता है, ठीक है, और लिक्विड का भी एक फिक्स्ड वॉल्यूम होता है, फिक्स्ड वॉल्यूम होता है। अब मान लीजिए कि आप किसी भी चीज़ पे समझ लीजिए कि एक ग्लास पे आपने पानी रखा हुआ है और उसी को किसी और बर्तन पे आप उसको पानी को रख दीजिए, तो उसका शेप जो है वो चेंज हो जाएगा, पर उसका जो वॉल्यूम है, जितना जगह वो ले रहा है, वो चेंज नहीं होगा। तो ये चीज़ें आपका सॉलिड में भी आती है और लिक्विड में भी आता है, पर गैस के साथ ऐसा नहीं है। गैस की कुछ अलग प्रॉपर्टीज है। अब गैस कैसे बिहेव करेगा, तो गैस कैसा है कि अब समझ लीजिए एयर, हमारा जितने भी टाइप के गैस होते हैं, तो मान लीजिए कि अगर इस कंटेनर पे मैंने कुछ गैस को रखा है यहाँ पास में, ठीक है, तो सॉलिड लिक्विड गैस के बारे में आप जानते होंगे कि जो सॉलिड है उसके जो एटॉमिक पार्टिकल्स है वो काफ़ी नज़दीक होते हैं, लिक्विड के थोड़े दूर होते हैं और गैस के काफ़ी दूर होते हैं। अब गैस को कैसा है कि अगर मैं इस कंटेनर पर रखूँगा और इसको बंद कर दूँ तो ये जो गैस है, ठीक है, इसके जो पार्टिकल्स हैं ये चारों तरफ ऐसे फैल जाएंगे और इसका वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा। ये जितना बड़ा भी आप इसको एरिया देंगे उतने बड़े एरिया में ये पूरा का पूरा फैल जाता है। तो इसका वॉल्यूम क्या है, चेंज हो सकता है। क्या है, इसका वॉल्यूम चेंज हो सकता है। ठीक है, बहुत ही सिंपल सा है। सॉलिड जो है वो फ्लो नहीं हो सकता, इसलिए वो फ्लूइड के अंदर में नहीं लिया जाता है। दूसरा चीज़ें क्या है, सॉलिड का शेप चेंज नहीं हो सकता जब हम फोर्स उसको लगाते हैं। ओके, अब ऐसा नहीं है ना कि ये सॉलिड हमने लिया और यहाँ से हैमरिंग किया हमने, जो फोर्स लगा और इसके कारण ये शेप चेंज हुआ होगा। इसका भी एक एग्जैक्टली पॉइंट है कि एग्जैक्ट कितने पॉइंट के बाद में इसका शेप चेंज हो सकता है। हम नॉर्मल बात कर रहे हैं, फ्लो के कंसिडर्ड में बात कर रहे हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हमको इसका शेप चेंज करना ही है एकदम, ठीक है। हम ऐसा फोर्स लगा रहे हैं इसके कारण ये मूव हो सके, तो मूव करते टाइम पे इसका कोई भी चेंज शेप में चेंज नहीं आएगा। पर यही चीज अगर आप लिक्विड में हल्का सा भी फोर्स लगाएंगे तो लिक्विड क्या होगा, फ्लो होना चालू हो जाता है। यही चीज अगर आप गैस में भी करेंगे तो गैस भी फ्लो होने लग जाता है आपका। एक बहुत सिंपल सा तरीका, और इसको लिए तो बहुत ही कम गैस को फ्लो होने के लिए तो बहुत ही कम फोर्स की जरूरत पड़ती है। आप इसको किसी भी तरीके से दे सकते हैं। मान लीजिए कि आपने कोई सेंट लगाया और ऑटोमेटिकली वो रूम टेम्परेचर जो हमारा है, ठीक है, अब उस रूम टेम्परेचर के फोर्स के कारण ही, उस pressure के कारण ही, अभी किसी भी पॉइंट पे आप देखोगे, मान लीजिए कि मैं खड़ा हूँ तो यहाँ पास में भी कुछ ना कुछ pressure एक्सर्टेड है। आप किसी भी पॉइंट पे खड़े हो जाएं, कहीं पास में भी आप वाटर के अंदर चले जाइए, कहीं पास में भी आए, तो हर जगह का एक ना एक कुछ pressure बनाया गया है। उसके लिए आपका एक चार्ट दिया गया है आपके बुक में, आप उसको इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। और मैं PDF notes भी बनाया हूँ तो उसमें भी उसके बारे में डिस्क्राइब किया हूँ, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर टेम्परेचर अगर pressure बन रहा है तो pressure बन रहा है तो लिक्विड वो उस टाइम पे कैसा बिहेव करेगा।
और जो गैस है वो कैसा बिहेव करेगा। तो गैस को काफ़ी कम आपको क्या लगता है, pressure लगता है कि फ्लो होने के लिए। तो आप समझ सकते हैं कि अगर आप समझ लीजिए लिक्विड है और लिक्विड को आप किसी जार में रखें तो उसको एक्सटर्नली फोर्स में अप्लाई करूंगा तो वो जाके निकलेगा, मतलब उसको एक्स्ट्रा मुझे pressure देना पड़ रहा है। ओके, और अगर गैस समझ लीजिए, और गैस को मैं ऐसे ही समझ लीजिए परफ्यूम ही है, अगर लगाऊं ऐसे और उसको छोड़ दूं ऐसे ही, ठीक है, तो हमारा जो रूम टेम्परेचर, हमारे रूम का जो pressure है, खाली इस रूम के pressure से ही खाली ये जो गैस यहाँ था वो गैस उड़ के आगे चला जाएगा। ठीक है, बहुत ही सिंपल तरीका है एकदम समझने का इसको। तो इसको काफ़ी कम pressure लगता है आगे जाने के लिए। अभी इसको समझिएगा कि इसका शेप कैसे चेंज हो जाता है। मान लीजिए अब शेप चेंज करने के कुछ तरीके होते हैं। अभी समझ लीजिए कि हम शेयरिंग स्ट्रेस के बारे में बात करते हैं, शेयर स्ट्रेस के बारे में बात करते हैं। अब शेयर स्ट्रेस क्या होता है? शेयर स्ट्रेस का मतलब कि कोई भी ऑब्जेक्ट पर जब मैं टेंजेंशियली फोर्स लगाऊं, क्या करूं, टेंजेंशियली फोर्स लगाऊंगा तो ये क्या होगा, ऐसे बेंड होगा हल्का, ठीक है। अब बेंड होगा, अब इसके ऊपर डिपेंड करता है कि इसका रिस्टोरिंग फोर्स कैसा है, कि वो अपने शेप में आ पाता है कि नहीं आ पाता है, ठीक है। तो जब मैं फोर्स लगाऊंगा तो ये हल्का बेंड होगा। अब बेंड होगा तो इसका जो वॉल्यूम है उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा, ठीक है। अब इसी चीज को, शेयरिंग स्ट्रेस को, इसको समझिए यहाँ पास में लिक्विड में समझ सकते हैं, गैस में भी समझ सकते हैं। अगर आप लिक्विड पे कोई भी शेयरिंग स्ट्रेस डालते हैं, शेयरिंग स्ट्रेस कैसे डालेंगे, देखिए मैं समझ लीजिए यहाँ पास में एक इस मार्कर को ऐसे डाल रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ से ऐसे फोर्स लगा रहा हूँ, तो ये फोर्स के कारण क्या होगा कि ये मार्कर आराम से ऐसे डिप हो जाएगा। जब ये डिप होगा तो यहाँ वाला मॉलिक्यूल यहाँ वाले मॉलिक्यूल पे ऐसे करके फोर्स लगेगा, ये वाला फोर्स इसको ये इधर धकेलेगा, इसको ये इधर धकेलेगा, ठीक है। याद रखिएगा टेंसाइल फोर्स तो मैं ऐसे लगा रहा हूँ, पर due to the tensile force इस वाले मॉलिक्यूल पे ऐसे करके फोर्स लगेगा। तो ये वाला जो फोर्स लग रहा है इस पे, वो कौन सा लगेगा, शेयर फोर्स लगेगा, ठीक है। शेयरिंग मतलब स्ट्रेस लगेगा, शेयरिंग स्ट्रेस लगेगा, ठीक है। टेंसाइल स्ट्रेस की जगह में इसमें मैंने फोर्स तो जो लगाया था वो ऐसे लगाया था, टेंसाइल स्ट्रेस वाला लगाया था, पर इसके कारण ये वाले मॉलिक्यूल इसको धकेलेगा, ये वाला मॉलिक्यूल इसको धकेलेगा, और इसका जो शेप है ये अंदर डेप्थ हो जाएगा, तो इसके कारण इसका जो भी शेप होगा उसमें चेंज आ जाएगा। तो शेयरिंग स्ट्रेस, और शेयरिंग स्ट्रेस इस पे तो और भी ज़्यादा चेंज लाता है, मतलब इसमें आप ऐसे करके छोड़ेंगे तो इस पे कुछ फोर्स भी नहीं लगाना पड़ेगा। आप उंगली समझ लीजिए कि आप उंगली अगर पानी में डालते हैं तो आपको कुछ तो महसूस होगा ही, पर गैस में तो आपको बिल्कुल भी महसूस नहीं होता है। तो इसका जो शेयरिंग स्ट्रेस है वो बहुत ही ज़्यादा कम होता है, रेजिस्टेंस जो रोकने की क्षमता है वो बहुत ही ज़्यादा कम होती है एज कंपेयर टू लिक्विड। और लिक्विड के कंपेयर में सॉलिड का सबसे ज़्यादा स्टेयरिंग स्ट्रेस होता है, ठीक है। स्ट्रेस मतलब कि क्या, फोर्स, फोर्स कौन सा, रिस्टोरिंग। तो रिस्टोरिंग मतलब कि जो चेंज नहीं होने देना चाहता है, तो सबसे ज़्यादा शेयरिंग स्ट्रेस किसका रहेगा, सॉलिड का। उसके बाद लिक्विड का कितना रहेगा, तो एज ए मिलियन टाइम्स आप बोल सकते हो कितना, अगर आप सॉलिड को लिक्विड से कंपेयर करोगे तो एज ए मिलियन टाइम्स आपका लेस रेजिस्टेंस होता है, मतलब जो चेंज है वो हो जाएगा आपका, जो रोकने की क्षमता है वो कम है किसका, सॉलिड के मुकाबले लिक्विड का, कितना मिलियन टाइम्स आप समझ सकते हो इसको, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा ही टॉपिक है आपका। तो I hope आपको अब हल्का हल्का क्लियर हो रहा होगा कि सॉलिड क्या होता है, लिक्विड क्या होता है और गैस क्या होता है, शेयरिंग स्ट्रेस उस जगह पे कैसे हेल्प करता है, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं इस वीडियो पे और समझते हैं कि जो मैं pressure इतनी देर से जो बोल रहा हूँ वो pressure का मतलब क्या होता है और pressure कैसे हेल्प करता है इस जगह पे, ठीक है। और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे pascal law भी, कि pascal law क्या होता है और pascal law कैसे आया आपका, और जो फ्लो है लिक्विड पे आप जो फ्लो देखते हैं वो किस कारण से आता है, और अगर कोई चीज़ आपका लिक्विड के अंदर रख दिया जाए और वो एक स्टेशनरी पोजीशन पे है, समझ लीजिए कि वो अपनी जगह से नहीं हिल रहा है, तो वो उस पॉइंट पे अगर नहीं हिल रहा है तो वो कंडीशन कौन सी होती है, इसके बारे में भी हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। तो कहीं जाइएगा नहीं, ओके। तो अगला टॉपिक हमारा क्या है, pressure. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पूरे चैप्टर भर में आपको pressure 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 हर जगह मिलने वाला है, ठीक है। तो pressure को समझना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो pressure क्या होता है? pressure का मतलब ये होता है कि if we applied any force in any subject perpendicularly, मतलब आपका जो फोर्स है किसी ऑब्जेक्ट या सब्जेक्ट पे परपेंडिकुलरली अगर लगाया जाए, ठीक है, क्या किया जाए, परपेंडिकुलरली अगर लगाया जाए उस पर्टिकुलर एरिया पे, पर यूनिट एरिया ऐसा बोल सकते हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं, pressure बोलते हैं। एग्जाम्पल समझिए, मान लीजिए कि ये हमारा बॉक्स है, इस बॉक्स पे मैंने ऐसे फोर्स लगाया और इसका ये वाला एरिया हो गया। कौन सा एरिया है ये, Cross sectional area, cross sectional area. तो pressure क्या होगा? pressure का फॉर्मूला सिंपल सा है एकदम, pressure equal to force upon area. ये एरिया कौन सा होगा? ये एरिया क्रॉस सेक्शनल एरिया होगा, ओके है। तो ये क्या था आपका, ये था आपका सॉलिड। तो सॉलिड पे भी pressure होता है, ठीक है। अभी समझिएगा कि ये कैसे वर्क करता है। अब आपने देखा होगा कि हम जो निडल है, ठीक है, एक एग्जांपल ले रहा हूं आपको कि अगर आप निडल देखे होंगे तो निडल के सामने का जो एरिया होता है, ये मार्कर के जैसे एकदम सामने से चोखी होता है, देखिए एकदम इसका एरिया काफी ज्यादा कम है। अब इसको देखिए कि अब मेरे को किसी भी चीज का pressure को अगर मुझे इंक्रीज करना है, ठीक है, तो मेरे पास में जो फोर्स है वो तो लिमिटेड है, और मैं चाहता हूं कि किसी भी ऑब्जेक्ट पे जब मैं ऐसे फोर्स लगा रहा हूं तो उस पर pressure मैक्सिमम जनरेट हो, ठीक है। तो कैसे करूं? तो मैं क्या करूंगा, एरिया को डिक्रीज कर दूंगा। तो अगर मैंने एरिया को डिक्रीज कर दिया तो मेरा pressure क्या होगा, मेरा pressure ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा। और ये चीजें हमें रियल लाइफ में दिखाई देती है, जैसे कि निडल को जब आप किसी दीवार पे ऐसे फोर्स लगा के अंदर डालने की कोशिश करेंगे तो वो आसानी से चला जाता है, पर अगर उसके पॉइंट को मैं मोटा कर दूं और फिर उस पर उतना ही फोर्स लगाऊं तो वो जल्दी नहीं जाएगा। तो अगर मैंने उसके पॉइंट को मोटा कर दिया तो उसका एरिया बढ़ गया, एरिया बढ़ गया तो pressure आपका ऑटोमेटिकली डिक्रीज हो जाएगा। अब मुझे pressure बढ़ाना है तो मैं उसके सामने के पॉइंट को चौखी कर देता हूँ, चौखी कर दूंगा तो क्या होगा कि उसका जो pressure है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा। और भी समझिए चीज़ों को, समझ लीजिए कि आप कोई वेट उठा रहे हैं मान लीजिए, ठीक है, कोई भी चीज़, अगर आप पानी भरते होंगे तो पानी में भी आपका डंडी लगा रहता है, एक ठो देखे होंगे आपने, उस डंडी में एक रॉड इस टाइप का रहता है। अब अगर समझ लीजिए कि 15 लीटर का आपका डब्बा होगा जिसमें पानी भरा हुआ है समझ लीजिए, और उसे आप उठा के जा रहे हैं, ठीक है, और वो रॉड से बना हुआ है, तो जब उसको उठा के जाएंगे तो आपका हाथ एकदम दर्द देने लग जाएगा, क्योंकि इसका जो वायर रहता है वो काफ़ी पतला रहता है, मतलब कि एरिया काफ़ी कम रहता है। अब ग्रेविटी के कारण तो वो पूरा लोड नीचे डाल रहा है, तो आपका हाथ पे इतना ज़्यादा दर्द देगा और कट भी सकता है। तो उसका कैसे किया जाए? उसका सिंपल सा आंसर है कि जो वायर है उसके एरिया को आप बढ़ा दीजिए। जब एरिया को आप बढ़ाएंगे तो जब आप उठाएंगे तो आपके हाथ में pressure जो है वो कम लगेगा। तो ऐसे काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हैं जिसका आप यूज़ कर सकते हैं। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, समझ लीजिए कि आप कोई चीज़ है जिसका वेट ऐसे उठा रहे हैं, ठीक है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल आपको सर्कस में देखने मिलता है। सर्कस में क्या होता है कि मान लीजिए कि यहाँ पास में कोई एलिफेंट है, आपका हाथी है, ठीक है, और एलिफेंट के पैर के नीचे समझ लीजिए कि कोई लेट गया बंदा, मैं ही लेट गया चलो, तो अगर ये मेरे छाती पे ऐसे पैर रखे तो क्या होगा, पूरा चकनाचूर और मैं तो सीधा ऊपर, ठीक है। पर सर्कस वाले ये pressure का फॉर्मूला जानते थे और इन्होंने दिमाग लगाया यहाँ पास में। इन्होंने क्या दिमाग लगाया, इन्होंने दिमाग ये लगाया कि देखिए इसका जो पैर है ये मेरे चेस्ट पे जब यहाँ पास में रखेगा तो इसके कारण इसे फोर्स जनरेट होगा, फोर्स, और इसका एरिया जो है मेरे चेस्ट का जिस जगह पे वो पैर रख रहा है वो काफी कम है। अब काफी कम है तो pressure क्या होगा, pressure काफी ज्यादा लगेगा और वो मेरे अंदर चला जाएगा, तोड़ के पूरा छाती उती सब निकल जाएगा। अब समझिए कि सर्कस वालों ने क्या दिमाग लगाया, सर्कस वालों ने दिमाग लगाया यहाँ पास में कि ये जो चेस्ट है इसके ऊपर में इस टाइप से एक बड़ा सा प्लाईवुड रख दिया। अब इस प्लाईवुड के ऊपर में हाथी ने पैर रख दिया। तो अब देखिए क्या हुआ, अब हाथी जब पैर रखेगा तो इस पूरे प्लाईवुड का एरिया कंसिडर कर रहे हैं उस टाइम पे, तो ये एरिया बहुत ही ज्यादा इंक्रीज हो गया। क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। अब उसका एरिया बहुत ही ज्यादा इंक्रीज हो गया तो pressure क्या होगा, pressure ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा। अब pressure बहुत ही ज्यादा रिड्यूस हो गया तो मेरे छाती पे जब वो ऐसे चढ़ेगा, समझ लीजिए ऐसे रखा पैर, तो pressure रिड्यूस होने के कारण मुझे कुछ असर नहीं होने वाला। मतलब इतना भी नहीं कि बच्चा कोई है और उसके ऊपर चढ़ जाए, ऐसा नहीं, ठीक है। ऐसा मतलब कि थोड़ा बहुत तो मजबूत होना चाहिए, कुछ तो झेल पाए। तो अब वो पर्सन के ऊपर डिसाइड होता है ना कि किस पर्सन पे उस एक्सपेरिमेंट को किया जा रहा है, ठीक है। तो जब ये यहाँ पास में पैर रखेगा और pressure बहुत ही कम हो गया तो वो आदमी सेफली बाहर निकल आएगा और उसको कुछ भी नुकसान नहीं होगा। और बाहर की जो जनता होती है वो खुश हो जाती है कि कितना मजबूत आदमी है और इसको कुछ भी नहीं हुआ। पर इसमें लगा क्या था, physics का एक सिंपल सा law, ठीक है। तो ये जो सिंपल सा ये जो law लग रहा है, जितने भी ये फॉर्मूले हैं कितनी ज़्यादा यूजफुल है आप समझ सकते हैं, और हमारे आजू बाजू की दुनिया में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज होता है। ओके है, ठीक है। ये एक सिंपल सा एग्जाम्पल था आपको समझने के लिए, ठीक है। ये सॉलिड की चीज़ें के बारे में थे। अब समझिए pressure लिक्विड में कैसे या फिर जो फ्लूइड है उस पर कैसे वर्क करता है। तो फ्लूइड पे देखिए, मान लीजिए कि हमारे पास में एक कंटेनर है और इस पे एक बॉल को अंदर डाल दिया और ये आपका लिक्विड है, ठीक है। अब ये लिक्विड है तो इस पे जो pressure है वो कैसे लगेगा, तो इसको समझिएगा। इस पे कैसे pressure लगेगा, इधर का जो पानी है ये इसको इधर फोर्स लगाएगा, इधर का पानी जो है वो इसको इधर फोर्स लगाएगा, इधर का जो पानी है वो इसको इधर, और ये सारे के जारे ये जो एरो देख रहे हैं ये सब क्या है, ये सब के सब फोर्स है। क्या है सब के सब? सब के सब आपका फोर्स है यहाँ पास में, और ये सारे के सारे फोर्स परपेंडिकुलर हैं। क्या है? परपेंडिकुलर हैं टू the surface area. जो भी इसका एरिया है, मान लीजिए ये इसका एरिया था तो इस एरिया पे ये फोर्स क्या है, परपेंडिकुलरली अप्लाई होगा। तो इस पे काफी सारे फोर्स लगते हैं फ्लूइड पे, ठीक है। अब इसको समझिएगा, बहुत ही सिंपल सा है, ठीक है। देखिए अब सारे फोर्स अगर सेम है और फोर्स अपॉन एरिया हमारा जो pressure बनता है, हर फोर्स का अगर एरिया के हिसाब से अगर pressure निकालें, ठीक है, और सारे के सारे जो pressure हैं वो सेम आ जाएं, क्या आ जाए, सेम pressure आ जाता है, ठीक है। इस पे जो फोर्स लगा इस एरिया पे, इस पे जो फोर्स लगा इस एरिया पे, इस पे जो फोर्स लगा इस एरिया पे, तो सभी का जो फोर्स है, फोर्स अपॉन एरिया का जो pressure बन के आ रहा है वो अगर सेम आ जाए तो इसका मतलब ये है कि ये जो बॉडी है यहाँ पास में, ये जो बॉल है यहाँ पास में, वो क्या है, रेस्ट पोजीशन पे, ठीक है। समझ में आ रहा है? रेस्ट का मतलब कि ये कहीं भी जाने वाला नहीं है। अब ये इक्विलिब्रियम कंडीशन पे है। ये इसको इधर धकेला तो इसका फोर्स को रोकने के लिए ये फोर्स था, इसको ये इधर धकेला इसको रोकने के लिए ये फोर्स था, इसको इधर धकेलेगा तो इसका मतलब ये इसको रोकने के लिए तैयार है यहाँ पास में। तो सारे फोर्स एक दूसरे को कैंसिल आउट करते हैं और इसके कारण ये जो सिस्टम है ये यहीं पास में स्थिर हो जाता है।
ओके है, ठीक है। अब देखिए इस पे काफी सारी चीज आप नाइन्थ में पढ़े होंगे बायोन्सी फोर्स के बारे में, हम लोग अपने इस चैप्टर में भी बायोन्सी फोर्स के बारे में पढ़ेंगे। देखिए ये इसको ऊपर फोर्स धकेल रहा है, पर इसका ये वाला जो पानी है ये इसको नीचे धकेल रहा है। अब ऐसा हो सकता है, ठीक है, कि ये जो बॉल है इसको हाफली खाली मर्ज किया गया था, ठीक है, अब इसको आधा ही मर्ज किया गया और बायोन्सी फोर्स भारी पड़ गया ये ऊपर वाले फोर्स के मुकाबले। तो ऐसे में क्या होगा, ऐसे में ये बॉल ऊपर चला जाएगा और इसका एक नेट फोर्स निकल के आएगा। अब कभी किसी सिस्टम का अगर नेट फोर्स निकल के आता है तो इसका मतलब ये है कि फ्लूइड जो है वो आपका फ्लो कंडीशन पे है, या फिर इसके अंदर जो ऑब्जेक्ट है वो क्या होगा, फ्लो हो जाएगा आपका ड्यू टू this liquid. ठीक है, अभी समझिएगा ये कैसे वर्क करता है, इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा, ठीक है। मान लीजिए कि यहाँ पास में मेरा ऑब्जेक्ट है, अब इस पे दो टाइप से फोर्स लगते हैं। पहला फोर्स तो ये परपेंडिकुलर वाला लग ही रहा है, ओके है। अब एक मैंने एक और फोर्स आपको बताया था, कौन सा फोर्स कैसे लगा था, शेयर स्ट्रेस के कारण लगा था, शेयर स्ट्रेस के कारण लगता है, ठीक है। अब शेयर स्ट्रेस के कारण फोर्स लगा तो ये पैरेलल ही लगता है। अभी समझ लीजिए इस पे ये लग रहा होगा यहाँ पास में, तो ये पैरेलल फोर्स बोलेंगे इसको, कौन सा बोलेंगे, पैरेलल फोर्स, ओके है। अब समझिएगा ये ऑब्जेक्ट यहाँ पास में है, अब इस पे ये पैरेलल फोर्स लग रहा है, ठीक है। अभी किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव होने के लिए क्या जरूरत है, फ्रिक्शन की जरूरत है। किसमें पढ़े थे हम लोग, law of motion में फ्रिक्शन पढ़े थे, ठीक है। अब बिना फ्रिक्शन के तो ये फ्लो हो ही नहीं सकता है, समझ रहे हैं। अभी देखिए ये ऑब्जेक्ट यहाँ पास में है, इसके कारण देखिए अब ये समझ लीजिए कि रेस्ट पोजीशन पे है, तो रेस्ट पोजीशन का मतलब क्या है कि जो फ्लूइड है, ठीक है, फ्रिक्शन फोर्स के कारण ये इसको आगे इधर ढकेलने की कोशिश कर रहा होगा। देखिए ये फोर्स ऐसे लगा रहा होगा ना, शेयरिंग फोर्स, शेयरिंग स्ट्रेस, ठीक है। अब इसके कारण ये इधर मूव करने की कोशिश करेगा, तो ये बॉल क्या करेगा, इस फ्लूइड को, ये जो है यहाँ मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, हमारे वाटर मॉलिक्यूल्स, ठीक है। अब ये इसको इधर फोर्स लगा रहे हैं मूव करने के लिए। अब ये बॉल क्या करेगा, ये बॉल भी इस फ्लूइड के मॉलिक्यूल्स पे फोर्स लगाएगा रिवर्स में, ठीक है। अब रिवर्स में इसने इधर फोर्स लगा दिया इसको रोकने के लिए, और जब ये फोर्स इस फोर्स के बराबर हो जाएगा तब क्या होगा, तब उस पॉइंट पे ये जो फ्लूइड है वो कौन सी पोजीशन पे आ जाएगा, रेस्ट पोजीशन पे आ जाएगा। ऑब्जेक्ट की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ठीक है, फ्लूइड की बात कर रहा हूं। समझ में आ रहा है आपको? आपने ऐसा देखा होगा कि कोई ऑब्जेक्ट ऐसे रखा गया है और आप इसको पकड़े रहिए तो उसके ऊपर से ऐसे पानी बहने लग जाता है। समझ लीजिए कि आप खड़े हो गए किसी जगह पे और नदी पे ही खड़े हो गए आप, और पानी आपको ऐसे जा रहा है पैर से छूते हुए, तो फ्लूइड उस टाइम पे क्या है, आपका फ्लो फॉर्म पे है, ठीक है। मतलब उस टाइम पे फ्लूइड जो है वो रेस्ट पोजीशन पे नहीं है। अब अगर फ्लूइड है जो कि फ्लो कंडीशन पे आ गया, फ्लूइड जो है वो क्या आ गया, फ्लो कंडीशन पे आ गया। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ये जो बॉल है या फिर आप कोई ऑब्जेक्ट ले सकते हैं, ठीक है। अब ऐसा भी हो सकता है ना कि ये बॉल के जगह में इस जो आपका फ्लूइड है वो दूसरे परत, आपका जो इनर दूसरे वाला जो मॉलिक्यूल है वो हो सकता है, ऐसा होता है ना। अब देखिए फ्लूइड कैसा होता है, फ्लूइड मतलब कि वाटर मॉलिक्यूल। अब देखिए ये एक परत मान लीजिएगा आप, फिर इसके नीचे का एक परत मान लीजिएगा, फिर इसके नीचे का एक परत मान लीजिएगा, इस टाइप से होता है आपका वाटर, ठीक है। अब ऐसा हो सकता है कि ये आपका फ्लो में आए और ये इससे घिसटा रहा है, फिर ये वाला आपका फ्लो में आए, ये इससे घिसटा रहा है। इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग आगे बात करेंगे, ये एक अलग से टॉपिक है इसके ऊपर में कि जो स्टीम फ्लो होता है और बर्नौली जो थ्योरम लगता है, फिर टर्बुलेंट फोर्स क्या होता है, ठीक है, विस्कोसियस क्या होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। अभी इसको समझिए बस कि जो मूव, जो फ्लो हो रहा है वो क्या हो रहा है। तो अगर देखिए ये फ्लो हुआ और ये इसको रोक नहीं पाया, ठीक है, तो इसका मतलब है कि जो फ्लूइड है वो फ्लो कंडीशन पे आ गया, मतलब फ्लूइड जो है वो मूव करना चालू कर दिया। सिंपल सी बात है एकदम। फ्रिक्शन तो लग रहा है पर ये इसको रोक नहीं पा रहा है। पर अगर फ्रिक्शन ही नहीं होता, समझ रहे हैं, कोई अगर यहाँ पर इसमें रहता ही नहीं तो ये फ्लो कैसे करता, समझ रहे हैं, स्पीड जो एक्सेलरेशन बोलते हैं ना, वो कैसे मिलेगी अगर ये फ्रिक्शन नहीं मिलेगा तो। ये फ्रिक्शन किसी कारण भी मिल सकता है, ऐसा भी हो सकता है कि ये वाले मॉलिक्यूल से इसके कारण मिला हो, ये मॉलिक्यूल्स को इसके कारण मिला हो, ऐसा हो सकता है, ठीक है। पर अगर ये नहीं होता और सिंगल मॉलिक्यूल होता, वैसे तो होगा नहीं, पर ऐसा हो गया होता अगर बाय चांस भी, तो इसका जो फ्लो होता वो क्या होता, वो कांस्टेंट वेलोसिटी से चला जाता, मतलब एक्सेलरेट नहीं हो सकता है। सिंपल सी एकदम बात है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशंस हमें कहाँ मिलती हैं? ऐसी कंडीशंस हमें स्पेस में देखने मिल जाती है, ठीक है, ठीक है। इन चैप्टर्स पे एक आपको एक टॉपिक है डेंसिटी। डेंसिटी के बारे में वैसे तो आप जानते ही हैं काफ़ी, तो डेंसिटी का फॉर्मूला काफ़ी ज़्यादा यूज होने वाला है। तो डेंसिटी का फॉर्मूला क्या है? तो डेंसिटी इक्वल टू होता है मास अपॉन वॉल्यूम। इसके बारे में मैंने आपको पिछले चैप्टर में भी बताया, तो इसको थोड़ा दिमाग में रखिएगा कि जो डेंसिटी है वो क्या होता है, ठीक है। डेंसिटी क्या होता है? मास अपॉन वॉल्यूम, ओके। अगर वॉल्यूम को घटा दिया जाए, ठीक है, किसी भी चीज़ को छोटा कंप्रेस किया जाए और उसके वॉल्यूम को घटाया जाए तो उसकी जो डेंसिटी है वो क्या होगी, इंक्रीज होना चालू हो जाता है। अब सबसे ज़्यादा जो चेंज है वो किस में आता है डेंसिटी पे? तो सबसे ज़्यादा जो आपको डेंसिटी में चेंज मिलेगा, ठीक है, वॉल्यूम चेंज होगा जब, ठीक है, तो वो किस में होता है? गैस में होता है, लिक्विड में नहीं होगा। समझ में आ रहा है आपको? तो डेंसिटी सबसे ज़्यादा चेंज किस में होती है?
गैस में होता है, उसके बाद लिक्विड में होता है, और सबसे कम या फिर ना के बराबर होता है आपका सॉलिड में। ठीक है, ठीक है। तो ये pressure का पॉइंट अब आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, तो इसके ऊपर एक क्वेश्चन बनाना तो बनता ही है। तो चलिए कि इसके ऊपर एक क्वेश्चन बनाते हैं। क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है। क्वेश्चन क्या बोलता है? क्वेश्चन ये बोलता है कि समझ लीजिए कि मैं ऐसे खड़ा हूँ, ठीक है, और जब मैं खड़ा हूँ तो मेरे पैरों में अचानक थोड़ा थोड़ा दर्द चालू हो जाता है। अगर मैं बहुत देर तक खड़ा हूँ तो मेरे पैर में दर्द चालू हो जाता है। तो दर्द चालू हो रहा है, इसका मतलब ये है कि मेरा जो वेट है वो मेरे बोन्स पे pressure डाल रहा होगा, और अगर मेरे बोन्स पे pressure डाल रहा है तो वो pressure कितना है, ठीक है, इसको हमको फाइंड आउट करना है प्रैक्टिकली। तो मैं कितना pressure को झेल सकता हूँ, मेरे बोन्स जो हैं वो कितना pressure झेल सकते हैं, इसको हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो चलिए एक छोटा सा क्वेश्चन बनाते हैं और समझते हैं कि जो फॉर्मूला है pressure का वो कैसे वर्क करता है। ठीक है, इस पर एक छोटा सा टॉपिक मेरे साथ छूट गया है, इसको थोड़ा समझिएगा आप। ठीक है, अब देखिए यहाँ पास में काफ़ी सारे फोर्स हैं। ठीक है, अब ये फोर्स बहुत सारे हैं और मैं तो सिंगल फोर्स की बात कर रहा था। तो अगर ये काफ़ी सारे फोर्स हैं तो pressure को क्या बोलेंगे हम लोग उस टाइम पे? तो उस टाइम पे ये pressure बन जाएगा एवरेज pressure. ठीक है, एवरेज pressure क्यों बनेगा? क्योंकि इसमें काफ़ी सारे एरिया भी है, काफ़ी सारे फोर्स भी है। तो ये जो फोर्स है वो एवरेज फोर्स निकलेगा एक, और एरिया भी जो है वो एक एवरेज एरिया निकलेगा। तो एवरेज pressure बोलते हैं उसको, जब फोर्स बहुत ही ज़्यादा हो। अब ऐसा भी समझिए कि ये बॉल है, ये pressure इसको, ये फोर्स इसको लगा रहा है और इस फोर्स के कारण इस बॉल पे थोड़ा सा चेंज आ रहा होगा। समझ लीजिए एग्जाम्पल है कि कुछ तो चेंज आ रहा होगा, एरिया कंप्रेस, ऐसे कंप्रेस हो रहा होगा। तो उस टाइम पे pressure का फॉर्मूला कैसे निकल के आएगा? तो उस टाइम पे pressure का फॉर्मूला आपका निकल के आएगा limit of del area tends to zero del force upon del area. मतलब जितना भी फोर्स बन रहा होगा, थोड़ा थोड़ा फोर्स कर करके लग रहा होगा ना, देखिए एग्जैक्टली तुरंत तो नहीं लगाता होगा, तो थोड़ा थोड़ा फोर्स के कारण इसके एरिया में थोड़ा थोड़ा चेंज आ रहा होगा। तो आपका pressure का फॉर्मूला थोड़ा सा बस लिमिट में आ जाता है कि वो कितना चेंज आ रहा है। तो किस में चेंज आ रहा है? एरिया में चेंज आ रहा है। तो एरिया को डेल एक लिमिट में डाल देना है बस, और कुछ नहीं करना है। ओके, ठीक है, इतना और ज़्यादा कुछ था नहीं इसमें, लंबा चौड़ा बुक में तो काफ़ी लंबा चौड़ा दिया है, पर इसमें समझने लायक ज़्यादा कुछ है नहीं, कुछ नहीं है, बस ज़्यादा फोर्स लग जाए तो एवरेज लगा देना है, और एरिया में अगर बहुत कम चेंज आए तो ये लिमिट वाला कंडीशन को वहाँ लगा देना है। ओके है, ठीक है। तो चलिए एक छोटा सा क्वेश्चन बनाते हैं। तो क्वेश्चन क्या बोलता है देखिए, आपके बुक से ही लिया गया है, तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। मान लीजिए कि हमारा गिवन क्या क्या दिया हुआ है, देखिए गिवन that, तो गिवन that में थिक बोन्स हैं हमारे, ठीक है, तो थिक बोन्स मतलब जो हमारे जांघों की जो हड्डियां होती हैं उनके बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो थिक बोन्स जो हैं उसका जो एरिया है वो 10 सेंटीमीटर स्क्वायर के हिसाब से लिया गया है, ठीक है। और जो हमारा upper part of the body है, ठीक है, वो बॉडी का जो वेट है उसे हम मान लेते हैं कि वो 40 kg का है। अब वो 40 kg का होल वेट हमारे पैरों पे लग रहा है, तो वेट को देखिए, इसको हमको अगर फोर्स में चेंज करना है तो फोर्स का फॉर्मूला क्या आता है, mg। जी को हम मान लेते हैं 10 मान लीजिए, तो 40 इंटू 10 तो आएगा 400 न्यूटन का फोर्स। ओके है। अब देखिए, कभी भी फॉर्मूले को जब हमको डिस्क्राइब करना हो और हमें इक्वेशन को सॉल्व करना हो, ठीक है, तो हमेशा ऐसा यूनिट पे कन्वर्जन बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। अब देखिए, थिक बोन्स जो है हमारे पैर टोटल दो हैं, तो थिक बोन्स भी हमारे दो हो गए। अब दो फोर्स हो गए, तो हमको एवरेज एरिया जो लेना है तो हमारा जो एरिया रहेगा वो क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे एक पैर इस पे भी लग रहा है और एक दूसरे पैर पे भी लग रहा है, तो यहाँ भी लगेगा और यहाँ भी लगेगा। एक का है 10 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो इसमें भी लगेगा आपका 10 सेंटीमीटर स्क्वायर, दोनों में 40 kg का लगेगा। तो एरिया जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, इसका एरिया भी ले लेंगे और इसका एरिया भी ले लेंगे, तो एरिया कितना हो जाएगा यहाँ पास में टोटल 20, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इसको मीटर में अगर मैं चेंज करना चाहता हूँ तो मीटर में क्या होगा, सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर में करूँगा तो एक सेंटीमीटर जो है हमारा सेंटीमीटर वो 10 to the power -2 के फॉर्म में होता है, ठीक है। तो 20 क्या हो जाएगा, 20 into 10 to power -4 metre square हो जाएगा। सिंगल सेंटीमीटर 10 to power -2 होता है, तो यह तो स्क्वायर है तो ये 10 to power -4 और ये मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। अब pressure फाइंड आउट करते हैं कि जो हमारे बोन्स है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे इसको कितना pressure महसूस होगा और हमारे जो पैर है वो झेल पाएगा कि नहीं झेल पाएगा, वो तो अलग बात है। तो pressure इक्वल टू क्या आएगा, फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है। फोर्स क्या है 400, एरिया क्या है 20 into 10 to power -4, 0 0 cancel, 2 1 जा 2 जा, तो 20 और ये ऊपर जाएगा 10 to power 4 newton पर मीटर स्क्वायर। ये हमारा pressure एग्जर्ट हो रहा है हमारे पैरों पे, ठीक है। बहुत लोग इसको ऐसे लिखते हैं 2 इंटू इसका एक जीरो इसको दे दीजिए 10 to power 5 newton पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा है। अब इसका एक दूसरा यूनिट भी निकाला गया है, तो pressure का दूसरा यूनिट क्या है, pascal. तो pascal ने इसके ऊपर में एक रिसर्च किया था और उसे हम pascal law बोलते हैं। तो इसका जो हमारा अगला टॉपिक है वो क्या रहेगा, pascal law के ऊपर। तो उनके नाम पे ही pressure का एक दूसरा यूनिट भी दे दिया गया था जो कि था pascal. ओके, तो pascal एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने pressure के ऊपर में काफ़ी ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स किए थे। तो ये छोटा सा क्वेश्चन है एकदम, ऐसे काफ़ी सारे ढेर सारे क्वेश्चन आपके बुक में दिए गए हैं।
NCERT पे नहीं मिलेगा तो रेफरेंस बुक पे तो मिल ही जाएगा। तो खूब सारे क्वेश्चन सॉल्व करिए और जितना ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है इस टॉपिक के ऊपर में वो अच्छी हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए रफ करता हूँ मैं इसको और बनाते हैं pascal law. Pascal law क्या होता है, उसका फॉर्मूला कैसे बनता है। ठीक है, ओके। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है और लास्ट टॉपिक है pascal law. तो pascal law क्या होता है, इसके लिए एक एक्सपेरिमेंट किया गया था। उस एक्सपेरिमेंट को सबसे पहले समझिए। मान लीजिए कि ये हमारा एक बीकर है, ओके, और इस पे एक प्रिज्म रखा गया है ट्रायंगुलर शेप में, इस टाइप का कुछ दिखता है ये। एक्चुअल में जो इसका शेप, ये जो साइज है वो बहुत ही छोटा रखा गया है, ठीक है, पर हमारे विजिबिलिटी के लिए, मतलब हमको अच्छे से दिखना चाहिए, इसके लिए इसका साइज बढ़ा दिया गया है। तो इसको थ्री डायमेंशनली समझिएगा, कुछ ऐसा दिखाई देता है ये, ओके। तो इसका नाम रखा गया है ए बी और ये बना लीजिएगा सी, फिर ये बनेगा डी ई एफ, ओके। अब इसको पानी के अंदर ऐसे डुबा दिया गया। अब पानी में डूबने के कारण ये जो वाटर है वो क्या करेगा, इस पे फोर्स लगाएगा। तो फोर्स के टोटल तीन सरफेस हैं, कौन कौन से, एक सरफेस ये है, एक सरफेस ये है और एक सरफेस ये है। इसका नाम दे दीजिएगा FA, इसका नाम दे दीजिएगा FB और इसका नाम दे दीजिएगा FC। ठीक है, हो सकता है कि आपके बुक से थोड़ा बहुत उल्टा सीधा हो गया हो तो उसको मैनेज कर लेंगे अपन, कोई दिक्कत नहीं है उस पर। अब मेन बात है कि ये कैसे वर्क करता है। अब देखिए, ये इस पे फोर्स लगा रहा है, ये इस सरफेस पे फोर्स लगा रहा है, ये एक प्लेन सरफेस है, ये भी एक प्लेन सरफेस है, ये भी एक प्लेन सरफेस है। ठीक है, अब ये इसको FA लिया गया है तो इसका ये वाला एरिया को आप मान लीजिएगा A of A, okay. इस वाले एरिया को आप मान लीजिएगा A of B और इस वाले सरफेस को आप मान लीजिएगा एरिया ऑफ C। ठीक है, ठीक। अब होता क्या है इसमें pascal law. Pascal law ये बोलता है कि अगर कोई बॉडी है, ये सिस्टम, ये जो बॉडी है, प्रिज्म है जो आपका, जब इसको हम लोग पानी में मर्ज करेंगे, ठीक है, तो अगर ये रेस्ट पोजीशन पे है, क्या है, रेस्ट पोजीशन पे है, तब इसका मतलब ये है कि इसके सारे पॉइंट्स पे, ये जो फोर्स लग रहा है सबसे पहला ये परपेंडिकुलर होगा और इसका जो pressure होगा इन ऑल All points is same. तो हर पॉइंट पे जो pressure बन रहा है वो कैसा होगा, सेम निकल के आएगा। तो इसे सॉल्व कैसे करते हैं, इसका एक छोटा सा डेरिवेशन है। अब डेरिवेशन बोलिए, मतलब लगता है वैसे डेरिवेशन के फॉर्म में है वो, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे करते हैं। देखिए ये वाला टोटली एक्स एक्सिस पे है तो इसके कंपोनेंट ब्रेक नहीं होंगे। ये वाला टोटली वाई डायरेक्शन पे है तो इसके कंपोनेंट्स भी ब्रेक नहीं होंगे। अब देखिए ये वाला आपका तिरछा आ रहा है ऐसे, तो इसका कंपोनेंट्स ब्रेक हो जाएगा। देखिए ये ऐसे आ रहा था तो इसका एक कंपोनेंट इधर जाएगा और इसका एक कंपोनेंट इधर जाएगा और ये इसका एंगल हो जाएगा, ठीक है। तो एंगल के साथ वाला ये FB है, तो एंगल के ये साथ वाला बनेगा FB cos theta और इसका इधर वाला बनेगा F of B sine theta, ठीक है। अब बाय the equilibrium के कारण, क्योंकि ये मूव तो हो नहीं रहा, ये रेस्ट पोजीशन पे है, तो इसकी फोर्स को हम लोग रिलेट करेंगे। तो रिलेट करेंगे तो कैसे, एफ ऑफ बी, इसका ये वाला जो कंपोनेंट है, ये वाला कंपोनेंट किसके बराबर होगा, इसके बराबर होगा, एफ ऑफ ए के बराबर होगा। तो ये वाला कंपोनेंट क्या है, F of B sine theta किसके बराबर होगा, एफ ऑफ ए के बराबर होगा। ओके, ठीक है। फिर देखिए इसका एक कंपोनेंट नीचे आ रहा है, तो कौन सा कंपोनेंट है, F of B cos theta किसके बराबर होगा, एफ ऑफ सी के बराबर होगा। ओके है। तो ये हमारे दो कंडीशन आते हैं, किसके कारण आते हैं, बाय इक्विलिब्रियम, ठीक है, बाय इक्विलिब्रियम कंडीशन के कारण, क्योंकि ये जो सिस्टम है वो क्या है, अभी रेस्ट पोजीशन पे है। ओके है। अब by the symmetry, by the symmetrical law इसका एरिया को भी हमको ऐसे ही डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है। अब ये जो प्रिज्म है ये एक रेक्टेंगुलर प्रिज्म है, ठीक है। अब रेक्टेंगुलर प्रिज्म के कारण इसको सिमेट्री में हमको लेके आना है, ठीक है। इसका ये वाला लेंथ इस वाले लेंथ के बराबर में, इसका जो ये वाला एरिया है इस वाले एरिया के बराबर में है, ठीक है। अब इसका एरिया वेक्टर आप समझिएगा, ठीक है। तो इसका ये वाला तिरछा देख रहे होंगे आप, तो इसका ये वाला जो एरिया है ये भी ब्रेक होगा, क्या होगा, ब्रेक होगा। तो इसके भी दो कंपोनेंट ऐसे ही सेम टू सेम ब्रेक होने वाले हैं। तो देखिए कैसे ब्रेक होगा, इसका ये वाला जो ब्रेक होगा उसको समझिएगा। तो area of B cos theta, cos theta मतलब ये वाला, तो इसका एरिया किसके बराबर होगा, ए ऑफ सी के एरिया के बराबर होगा। इसका ये वाला एरिया इस वाले एरिया वेक्टर के बराबर होगा। फिर area of B sine theta जो है वो किसके बराबर होगा, इसके बराबर होगा, तो एरिया ऑफ ए के बराबर होगा, ठीक है, बाय सिमेट्रिकल law.
बाय सिमेट्री, ठीक है, ठीक है। अब हमको रेशियो निकालने हैं इसके, तो इसका रेशियो निकालेंगे कैसे हम लोग, तो देखिए इसको आप इक्वेशन नंबर 1 मान लीजिएगा, इसको 2 मान लीजिएगा, इसको 3 मान लेते हैं और इसको 4 मान लेते हैं। तो ये ए वाला ये है और इसमें से ए वाला ये है, तो इसका रेशियो निकालते हैं चलिए। तो F of B sine theta upon A of B sine theta equal to F of A A of A, sine theta sine theta cancel, F of B A of A equal to F of A A of A. Okay है, तो इस रेशियो को क्या बोलेंगे, P of B, इस रेशियो को क्या बोलेंगे, P of A। मतलब ये जो B वाला जो एरिया है इसका pressure P of area A के बराबर में निकल के आ रहा है, मतलब दोनों जो pressure है वो क्या है, सेम निकल के आ रहा है, ठीक है। अगर ये C वाला pressure भी इसके बराबर हो जाए तो मतलब कि ये जो सिस्टम है, ये जो बॉडी है वो रेस्ट पोजीशन पे होगा, और अगर pressure इक्वल नहीं आया तो नहीं होगा। ओके, तो अब देखिए 3 वाले को 4 वाले के रेशियो में लेके आते हैं, F of B cos theta upon A of B cos theta, ये आएगा F of C upon A of C, cos theta cos theta cancel, F of B A of B, F of C A of C। ये क्या निकल के आएगा, pressure ऑफ बी, और ये निकल के आएगा pressure of C. B A के बराबर है, बी सी के बराबर है, इसका मतलब पी ऑफ ए जो है वो सी के बराबर हो गया, इसका मतलब P of A, P of B और पी ऑफ सी तीनों के तीनों इक्वल है, मतलब pressure of A, pressure of B और pressure ऑफ सी तीनों के तीनों इक्वल है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि ये जो प्रिज्म है वो क्या है, रेस्ट पोजीशन पे है, और जो फ्लूइड है वो भी क्या है, रेस्ट पोजीशन पे है। अगर इसमें से किसी का भी pressure चेंज हो गया, मतलब कि PA, PB, PC तीनों में से अगर किसी का pressure मैच नहीं किया तो क्या होगा, अगर pressure मैच नहीं किया तो ये प्रिज्म समझ लीजिए यहीं पास में मान लीजिए ऐसा है, तो फ्लूइड जो है वो फ्लूइड रेस्ट पे नहीं रहेगा, मतलब इस सिस्टम का जो नेट एक फोर्स निकल के आएगा, ठीक है। जब भी मैं नेट फोर्स की बात करता हूं इसका मतलब है कि जो फोर्स है वो इक्विलिब्रियम कंडीशन पे नहीं है, मतलब कि जो फोर्स है उसकी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन हमको मिलेगी और उस डायरेक्शन पे आपका जो फ्लूइड है वो फ्लो होना चालू हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको ये pascal law भी अब क्लियर हो गया होगा। pascal law में सिर्फ यही बोला जाता है कि जो भी सिस्टम है, जो भी बॉडी है, अगर उसे फ्लूइड में डाला जाए तो उस पर जो भी फोर्स लगेगा वो हमेशा परपेंडिकुलर ही रहेगा।
इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। कभी भी फोर्स जो है वो तिरछा ऐसा या ऐसा एरो के हिसाब से नहीं लगेगा, ठीक है। जो भी सरफेस है उसके परपेंडिकुलर में ही लगेगा, बस pascal law इतना सिंपल सा है एकदम। ओके, तो चलिए इस वीडियो को अब यहीं क्लोज करेंगे, काफ़ी बड़ा वीडियो हो गया है ऑलरेडी ये, ठीक है। तो I hope ये pascal law आपको क्लियर हो गया होगा, pressure के बारे में आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिला होगा, फ्लूइड और सॉलिड में क्या डिफरेंस है इसके बारे में भी आपको जानकारी मिली होगी और मुझे ऐसा लगता है कि आपको समझ में भी आया होगा। पर किसी कारण से अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कोई टॉपिक तो उस टॉपिक को आप कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं बिना हिचक के, ठीक है। तो उसको हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे कि कौन सा टॉपिक आपको ज़्यादा क्लियर नहीं हो रहा है, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंच पाए। और अभी तक हमारे चैनल से आप नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो आपका डेप्थ, मतलब कि अगर कोई ऑब्जेक्ट को डेप्थ में डाला जाए तो उस पर जो pressure है वो कैसे आपका चेंज आता है। एटमॉस्फेरिक ATM जो है उसके बारे में हम लोग समझेंगे कि एटमॉस्फेरिक जो pressure है वो क्या होता है। वैसे तो उसको इसी टॉपिक में बताना था पर मैं उसको अगले टॉपिक तक लेके जा रहा हूँ। STP क्या होता है, स्टैंडर्ड टेम्परेचर जो होता है वो क्या होता है, उसको भी हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे, ठीक है। ओके, तो thank you for joining this video. आपका दिन शुभ रहे।